आकाशवाणी मध्य प्रदेश से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने लोकसभा में अंतरिम बजट किया पेश। प्रधानमंत्री ने बजट को विकसित भारत के संकल्प को सशक्त करने वाला बताया। मुख्यमंत्री ने कहा, सर्वहितैषी है बजट। मुरैना में रोजगार दिवस कार्यक्रम में मुख्यमंत्री ने सात लाख से अधिक युवाओं को दिए ऋण राशि के पत्र। और विश्व वेटलैंड दिवस के अवसर पर कल इंदौर के रामसर साइट सिरपुर तालाब पर कार्यक्रम का आयोजन। अब समाचार विस्तार से। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने आज लोकसभा में वित्तीय वर्ष 2024-25 का अंतरिम बजट पेश किया। उन्होंने कहा कि भारतीय अर्थव्यवस्था पिछले 10 वर्ष में सकारात्मक बदलाव की साक्षी रही है और देश के लोग आशा और विश्वास के साथ भविष्य की ओर देख रहे हैं। बजट में प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष करों में कोई बदलाव नहीं किया गया है। 2024-25 में राजकोषीय घाटे का संशोधित अनुमान सकल घरेलू उत्पाद का पाँच दशमलव एक प्रतिशत रखा गया है। वहीं बुनियादी ढांचा विकास में पूंजीगत व्यय ग्यारह दशमलव एक प्रतिशत बढ़ाकर ग्यारह लाख ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह करोड़ रुपए किया जाएगा। वित्त मंत्री ने कहा कि सरकार किराए के मकानों या स्लम बस्तियों या चाल और अनाधिकृत कॉलोनियों में रहने वाले मध्यम वर्ग के लोगों के लिए अपना मकान खरीदने में मदद की नई योजना शुरू करेगी। सरकार की योजना मौजूदा अस्पतालों के बुनियादी ढांचा सुविधाओं का उपयोग करते हुए और अधिक मेडिकल कॉलेज खोलने की है। सर्वाइकल कैंसर से बचने के लिए 9 से 14 वर्ष की बालिकाओं के लिए टीकाकरण, आयुष्मान भारत योजना, आशा कार्यकर्ताओं, आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं और सहायिकाओं को शामिल करने, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत वर्ष में दो करोड़ अतिरिक्त मकानों का निर्माण और मकानों की छत पर सौर ऊर्जा संग्रहण से एक करोड़ परिवारों को प्रतिमाह 300 यूनिट निःशुल्क देने की घोषणा भी की गई है। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने अंतरिम बजट पर कहा है कि यह बजट समावेशी और इनोवेटिव है। यह बजट विकसित भारत के चार स्तंभ युवा, गरीब, महिला और किसान सभी को सशक्त करेगा। यह बजट देश के भविष्य के निर्माण का बजट है। प्रधानमंत्री ने कहा कि आज इस बजट में किसानों के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण और बड़े निर्णय लिए गए हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि दो करोड़ और नए मकान बनाने का लक्ष्य रखा है, साथ ही तीन करोड़ महिलाओं को लखपति दीदी बनाने का लक्ष्य रखा गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा है कि आज का बजट सर्वहितैषी और सर्वस्पर्शी है। बजट में गरीब, महिला, युवा और किसान सहित सभी वर्गों का ध्यान रखा गया है। प्रधानमंत्री श्री मोदी के प्रयासों से भारत विश्व की चौथी अर्थव्यवस्था के रूप में परिवर्तित हुआ है। आने वाले समय में हम श्री मोदी की मंशा के अनुरूप भारत को विश्व की तीसरी अर्थव्यवस्था बनाने के संकल्प को साकार करेंगे।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर अथवा A I R news app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने आज मुरैना में आयोजित राज्य स्तरीय रोजगार दिवस कार्यक्रम में सात लाख से अधिक युवाओं को पांच हजार एक सौ इक्यावन करोड़ से अधिक की ऋण राशि के स्वीकृति पत्र प्रदान किए। मुख्यमंत्री ने अनूपपुर, बड़वानी, दमोह और छतरपुर के हितग्राहियों से सीधा संवाद भी किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि अग्निवीर योजना के माध्यम से प्रदेश के अधिक से अधिक युवा सेना में भर्ती हो सकें, इसके लिए 360 घंटे का निःशुल्क प्रशिक्षण दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जो भी युवा नया उद्यम या स्वरोजगार शुरू करना चाहते हैं, उसके लिए सरकार द्वारा सब्सिडी दी जाएगी। श्री यादव ने सिंगल क्लिक के माध्यम से पैंतालीस दशमलव आठ नौ लाख बहनों को चार सौ पचास रुपये में गैस सिलेंडर रिफिल योजना अंतर्गत 118 करोड़ रुपए की अनुदान राशि का अंतरण किया। मुख्यमंत्री ने मुरैना में विभिन्न विकास कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास किया। इसके पहले मुख्यमंत्री ने मुरैना में रोड शो भी किया। जिला मुख्यालयों पर भी कार्यक्रम आयोजित किए गए। गुना, देवास, अशोकनगर में आयोजन के समाचार मिले हैं। विश्व वेटलैंड दिवस के अवसर पर कल इंदौर के सिरपुर तालाब पर कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। इसमें मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव उपस्थित रहेंगे। आज इस अंतर्राष्ट्रीय कार्यक्रम की तैयारी को लेकर महापौर पुष्यमित्र भार्गव, कलेक्टर आशीष सिंह और आयुक्त हर्षिका सिंह द्वारा सिरपुर तालाब का निरीक्षण किया गया। महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने कहा कि इंदौर के लिए यह बहुत ही बड़ी बात है। देश भर की पिचहत्तर से अधिक रामसर साइट के प्रतिनिधि इस कार्यक्रम में जुड़ेंगे।
वर्ल्ड वेटलैंड डे पर देश भर के पचहत्तर रामसर साइट्स के प्रतिनिधि, जनप्रतिनिधि, अधिकारी इंदौर में मिलकर वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाएंगे, वो भी इंदौर के अहिल्या सरोवर सिरपुर तालाब पर। ये इंदौर के लिए बहुत सौभाग्य की बात है कि इसमें मुख्य अतिथि के रूप में प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री doctor Mohan Yadav ji, world wetland convention की जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मुसेंडा मुसाम्बा भी रहेंगी। और ये इंदौर को विश्व पटल पर ले जाने का, यहाँ इकोलॉजी से रिलेटेड बर्ड वॉचिंग सेंटर को प्रमोशन मिलेगा और एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इंदौर की इस रामसर साइट पर हुए कार्यक्रम से एक नई पहचान इंदौर को मिलेगी और शायद जल्द ही इंदौर वेटलैंड सिटी भी बनेगा।
आज ग्वालियर से अहमदाबाद के लिए सीधी उड़ान सेवा की शुरुआत हो गई है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव मुरैना से और केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया व डॉक्टर वी के सिंह नईदिल्ली से इस उद्घाटन कार्यक्रम में वर्चुअली जुड़े। कार्यक्रम का आयोजन ग्वालियर के एयरपोर्ट पर किया गया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में 26 हवाई पट्टियाँ हैं, जिनमें से 22 राज्य शासन की तथा चार निजी क्षेत्र की हैं। प्रयास है कि संभाग स्तर के बाद सभी जिलों में भी हवाई पट्टियाँ हों। अब कुछ समाचार संक्षेप में। जबलपुर पहुँचे उप मुख्यमंत्री राजेंद्र शुक्ल ने रेलवे अधिकारियों के साथ आयोजित बैठक में विंध्य क्षेत्र में रेल विस्तार को लेकर चर्चा की। बैठक में रेलवे जीएम शोभना बंदोपाध्याय सहित अन्य अधिकारी और जनप्रतिनिधि उपस्थित थे। राजगढ़ में किसानों से समर्थन मूल्य पर गेहूँ, चना, मसूर और सरसों का पंजीयन कार्य पाँच फरवरी से एक मार्च तक किया जाएगा। लोकसभा निर्वाचन 2024 के लिए देवास ज़िले में ईवीएम वीवीपीएटी की एफएलसी की जा रही है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने आज देवास ईवीएम वेयर हाउस पहुंचकर एफएलसी प्रक्रिया का अवलोकन किया। खंडवा ज़िले में रबी विपणन वर्ष 2024-25 समर्थन मूल्य पर गेहूँ उपार्जन हेतु कृषक पंजीयन का कार्य पाँच फरवरी से एक मार्च 2024 तक होगा और कॉलेज चलो अभियान के तहत आगरमालवा ज़िले के नलखेड़ा स्थित स्कूलों में राष्ट्रीय शिक्षा नीति और शासन द्वारा महाविद्यालय में चलाई जा रही विभिन्न योजनाओं और सुविधाओं की जानकारी दी गई। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाज़त। नमस्कार।